गाइस, जो लोग Dubai में जॉब करते हो और प्रेजेंटली अपने घर India में हो, या फिर जिन लोगों के पास ऑलरेडी विजिट वीज़ा है लेकिन flight सस्पेंड होने की वजह से Dubai नहीं जा पाया, वो लोगों के लिए एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है। आज टाइम्स ऑफ India के वेब पोर्टल में एक लेटेस्ट अपडेट आया है Dubai to India flight regarding, और ये लेटेस्ट जो डेवलपमेंट है वो क्या है, ये डिटेल्स जानने के लिए वीडियोस क्लास तक देखिए। और अगर फर्स्ट टाइम वीडियोस को देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Dubai flight रिगार्डिंग हर दिन कुछ ना कुछ डेवलपमेंट्स, कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट होता है दोस्तों। लेकिन अभी आज का जो सबसे बड़ा डेवलपमेंट है दोस्तों, वो टाइम्स ऑफ India में एक न्यूज़ पब्लिश हुआ है। उस न्यूज़ के रिगार्डिंग Dubai या India टू Dubai का जो flight है वो कुछ लिमिटेड flight शुरू हो सकता है कुछ लिमिटेड एयरपोर्ट से। बिल्कुल दोस्तों, 16 जुलाई से अगर आप चाहो तो टिकट बुक कर सकते हो। कुछ पर्टिकुलर एयरलाइंस ने अपने <clears throat> website में भी अनाउंसमेंट किया है, आप उस पर्टिकुलर एयरलाइंस की वेबसाइट में जाके आप अपने टिकट बुक कर सकते हो। इस लिस्ट में है दोस्तों Vistara, IndiGo, SpiceJet. So guys, जो लोग Dubai फ्लाई करना चाहते हो वो लोग टिकट बुक्स कर सकते हो Vistara, IndiGo, SpiceJet airlines में। और ये जो flight है दोस्तों India की कुछ इंपॉर्टेंट और बड़ी शहरों से आपको मिल जाएंगे। लाइक विस्तारा की जो flight है वो दोस्तों 16 तारीख से आपको दिल्ली एयरपोर्ट से मिल जाएंगे, और इंडिगो का flight मुंबई से भी फ्लाई कर सकते हो। इसके साथ India की कुछ बड़े शहरों के साथ कुछ कनेक्टिंग फ्लाइट्स और कुछ डायरेक्ट फ्लाइट्स भी होंगे, लाइक हैदराबाद, लखनऊ, मुंबई, दिल्ली और कोची, जो कुछ flights शारजाह, Dubai या अबू धाबी के लिए फ्लाई करेंगे। तो अगर आप India में हो, आपका विजिट वीज़ा या आपका जो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है वो 6 महीना होने में कुछ ही दिन बाकी है, तो आप as soon as possible ticket book कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ है। तो आप टिकट बुक करके आप Dubai की फ्लाई कर सकते हो। अगर बीच में कुछ कैंसलेशन या कुछ इश्यूज नहीं होता है तो डेफिनेटली आप इसी पर्टिकुलर डेट में Dubai के लिए फ्लाई कर सकते हो। और दोस्तों, ये टिकट बुक करने से पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप टिकट बुक करते हो कोई भी एयरलाइंस का तो वहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस को जरूर अच्छे से पढ़ ले, क्योंकि अभी फ्लाई करने के लिए बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होगा, जहाँ पे वैक्सीनेशन, PCR test और बाकी जितना भी टर्म्स एंड कंडीशंस है वो आपको डेफिनेटली पढ़ लेना चाहिए, नहीं तो आपको प्रॉब्लम्स हो सकता है फ्लाई करने के टाइम पे, एयरपोर्ट पे या इमिग्रेशन पे। और टिकट बुक करने से पहले जो रिशेड्यूल कैंसलेशन का जो पॉलिसी है वो तो मस्ट अच्छे से पढ़ ले, क्योंकि अगर कोई भी अपडेट्स आता है और flight कैंसिल या डिलेट होता है तो रिशेड्यूल या फिर कैंसिल करने के लिए जो पैसा डिडक्ट होता है वो अमाउंट थोड़ा सही से पढ़ ले, नहीं तो आपको थोड़ा ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है दोस्तों। तो गाइज, यही था आज का जो लेटेस्ट अपडेट। अगर सब कुछ सही रहा, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आप डेफिनेटली इस पर्टिकुलर डेट से India टू Dubai या India टू UAE fly कर सकते हो।
डिफरेंट सिटी से। और एक बात दोस्तों, अगर आप मुंबई से फ्लाइट करते हो और मुंबई एयरपोर्ट में आप PCR test करना चाहते हो तो आपको 15 मिनट में PCR test report मिल जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे कोविड टेस्ट का स्पेशल सेक्शन है जहाँ पे आपको as soon as possible 10 से 15 मिनट के अंदर आपको कोविड टेस्ट का रिपोर्ट मिल जाएंगे। तो ये भी एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है दोस्तों इंडियन सिटीजन के लिए जो लोग मुंबई से फ्लाई करना चाहते हो, मुंबई से जो लोग Dubai आना चाहते हो। सो गाइस, आज की वीडियोस में बस इतना ही। अगर नेक्स्ट कोई भी डेवलपमेंट होता है तो मैं डेफिनेटली उस पर वीडियोस बनाऊंगा। सो आज की वीडियोस में बस इतना ही। बहुत जल्द मिलते हैं दूसरी कोई वीडियोस में दूसरी कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।